Hello friends, welcome to my channel ice everywhere. दोस्तों, यह तो आपने बहुत बार देखा होगा कि यदि आपको पानी में काफ़ी देर तक काम करना पड़े तो आपको हाथों में, आंगलियों में सिलवटें पड़ जाती है, स्किन पर झुर्रियाँ पड़ जाती है और स्किन ऐसी दिखती है जैसे कि स्किन बूढ़ी हो गई हो। ये सिलवटें पानी से बाहर आने के कुछ समय तक ही रहती है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हो कि ऐसा क्यों होता है, इनके पीछे का रीज़न क्या है? तो दोस्तों, जानने के लिए आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। पहले दोस्तों ये मानते थे कि उंगलियों के बाहर की जो सूखी स्किन है उसके कारण ये होता है। कुछ लोगों का मानना है कि ये एक बायोकेमिकल रिएक्शन है। हाल ही में वैज्ञानिकों ने इसके कारणों को जानने के लिए अध्ययन किया। यूके की यूनिवर्सिटी की रिसर्च के मुताबिक देर तक पानी में रहने पर हमारी त्वचा में झुर्रियाँ पड़ने की वजह हमारे शरीर की एक व्यवस्था है जिससे हमारा काम आसान हो सके। वैज्ञानिकों के अनुसार दरअसल हमारी त्वचा के भीतर एक प्रोसेस होती है जो देर तक त्वचा के पानी को संपर्क में रहने पर नसों को सिकुड़ देता है, जिसे त्वचा पर सिलवटें पड़ जाती है। यही प्रोसेस सांस, धड़कन और पसीनों को भी नियंत्रण करता है। सेम टू सेम हमारे पैरों में भी होता है। भीगे पैरों के तलवे भी लहरदार हो जाते हैं। यह जिंदा रहने के लिए हमारे शरीर का जबरदस्त इंतजाम है। गीले हाथों में पड़ी सिलवटें हाथ के गीले होने के बावजूद हाथों की पकड़ को कमज़ोर नहीं होने देती और पैर इन्हीं सिलवटों की मदद से भीगे होने पर भी फिसलन से बचाता है। बहुत सारे वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी तक माना जाता था कि हाथों के काफ़ी देर तक गीले रहने से त्वचा के अंदर से पानी निकलने लगता है, जिससे नमी की कमी हो जाती है और अंगुलियों के सिरों में सिलवटें आ जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है। इस नए रिसर्च में उन्हें साबित किया है कि सिलवटें हाथ और पैरों की पकड़ मजबूत रखती है। कुछ वैज्ञानिकों का कहना है कि हाथ या पैर में पानी के कारण पड़ने वाली सिलवटें गीली परिस्थितियों में बेहतर ग्रिप देती है। यह कार के टायरों में बनी ग्रिप की तरह काम करती है। इसमें कुछ ऐसा हुआ कि शोधकर्ताओं ने छात्रों की एक टीम को पानी से भीगे टुकड़े दिए। छात्रों ने जब उन टुकड़ों को उठाने की कोशिश की तो उन्हें बड़ी मुश्किल हुई। टुकड़े बार बार फिसलते रहे, लेकिन बाद में जब छात्रों ने अपने हाथ को आधे घंटे तक पानी में भिगो दिए और उंगलियों में सिलवटें आ गई, तब गीले टुकड़े को आसानी से उसने पकड़ लिए।
कुछ वैज्ञानिकों का कहना है कि पानी में रहते रहते हमारी उंगलियों के बीच नाली जैसा काम होने लगता है। जैसे एक मैदान पर पानी गिरती है तो कई छोटी छोटी नालियाँ खुद बन जाती है। वैसे ही हमारे शरीर की चमड़ी है, वो सिकुड़ जाती है और पड़ने वाला पानी को बाहर निकाल देती है। दोस्तों, अगर ऐसा कभी हो और आपको लगे कि ऐसे में आपका हाथ खराब हो जाएगा तो दुखी न होइए, इसका मतलब है कि आप स्वस्थ हैं। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि इनके पीछे का रीज़न क्या है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिससे दूसरों को भी यह बात पता चले। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.